तो दोस्तों सबसे पहले साइकोलॉजी के जो क्वेश्चन है वहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए 2011 के अंदर साइकोलॉजी के किस प्रकार के क्वेश्चन लेवल 1 के अंदर यहाँ पर पूछे गए। तो देखिए सबसे पहले नंबर का जो प्रश्न है वो स्क्रीन के सामने है, मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर प्रश्न इस प्रकार से पूछा गया है कि जो खिल-, खिलौनों की या जो आयु है, खिलौनों की जो आयु है वो कौन सी आयु होती है, वो यहाँ पर दोस्तों पूछा गया है कि खिलौनों की आयु किस अवस्था को कहा जाता है। यहाँ पर देखिए ये वाला जो प्रश्न है आपके सामने है और इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Option number A इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। खिलौनों की जो आयु होती है वो होती है पूर्व बाल्यावस्था। जो पूर्व बाल्यावस्था है वो ही क्या होती है, खिलौनों की आयु होती है। उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर जो नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है वो पूछा गया है, देखिए ये निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। तो ये जो नहीं है पूछा गया है ये आपको बताना है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, खेलने की जो अवस्था होती है ये पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता यहाँ पर नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर प्रश्न नंबर 3 जिसमें पूछा गया है उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लग जाते हैं। तो ये जो है द्रव्यमान, संख्या और क्षेत्र, इसके अंतर क्या समझने लग जाते हैं, परिवर्तन को समझने लग जाते हैं कि द्रव्यमान क्या होता है, संख्या क्या होती है, क्षेत्र क्या होता है, तो इसको वो समझने लग जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, इस प्रकार के साइकोलॉजी के प्रश्न आए थे। प्रश्न नंबर ये है कि विकास का जो अर्थ है वो क्या होता है, विकास का अर्थ क्या होता है, तो इसके अंदर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, यही क्या होती है, विकास होता है। ये क्या होता है, विकास होता है। नेक्स्ट देखिए प्रश्न नंबर 5 यहाँ पर दिया गया है कि विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा कथन जो है वो सत्य नहीं है। देखिए विकास की प्रत्येक अवस्था अपने खतरे में है और विकास उकसाने या बढ़ावा देने से नहीं होता है। विकास सांस्कृतिक परिवर्तनों से प्रभावित होता है। विकास की प्रत्येक अवस्था की अपनी क्या होती है, विशेषताएं होती है। तो यहाँ दोस्तों ये इसका जो आंसर है वो स्टार है, तो ये आंसर की के अंदर स्टार है, तो यहाँ पर देख लेना इसका आंसर क्या हो सकता है। फिलहाल ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बताएंगे बहुत सारे विद्यार्थी, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर चेक कर सकते हैं क्योंकि इसके ऊपर स्टार लगा हुआ है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर 6, ऑप्शन नंबर बी इसके अंदर आ जाएगा दोस्तों। विकास के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है, तो इसमें ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। जहाँ तक आप भी दोस्तों यहाँ पर अनुमान लगा सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पर हो सकता है।
तो आंसर की के हिसाब से दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बताते हुए चलता हूँ। देखिए प्रश्न नंबर छः आपके सामने है, ये भी विकास से संबंधित है, विकासात्मक जो कार्य होते हैं उसमें से यहाँ पर बताना है। और जो दोस्तों ये नहीं वाले प्रश्न होते हैं ये आपको कंफ्यूजिंग करते हैं, तो सबसे पहले आप नहीं को टारगेट करें कि पूछा क्या गया है प्रश्न के अंदर। तो निम्न में से कौन सा विकासात्मक कार्य उत्तर बाल्यावस्था के लिए उपयुक्त नहीं है, ये आपको बताना है कि जो उत्तर बाल्यावस्था होती है उसके लिए यहाँ पर क्या नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पुरुषोचित या स्त्रियोचित सामाजिक भूमिकाओं को प्राप्त करना। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर सात, सामान्य परिपक्वन से पहले प्रशिक्षित करना ये प्राय क्या होता है? तो इसके अंदर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी का जो आंसर है वो आपके सामने है, देखिए क्या लिखा हुआ है, लाभकारी हो या हानिकारक, यह इस पर निर्भर करता है कि प्रशिक्षण में किस प्रकार की विधि का जो प्रयोग है वो यहाँ पर किया गया है। ये सामान्य परिपक्वन से पहले प्रशिक्षित करना जो है ये कहलाता है प्राय, जो यहाँ पर दिया गया है वो। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर यहाँ पर आठ पूछा गया है कि पाँच वर्ष की जो पाँच वर्ष का जो राजू है अपनी खिड़की के बाहर तूफान को देखता है, बिजली चमकती है और कड़कने की आवाज़ आती है। राजू शोर सुनकर उछलता है, बार बार यह घटना होती है। फिर कुछ देर शांति के पश्चात बिजली कड़कती है, राजू बिजली की गर्जना सुनकर फिर उछलता है। राजू का उछलना सीखने के किस सिद्धांत का उदाहरण है? तो इस प्रकार के जो प्रश्न है वो काफ़ी पूछे जाते हैं, समझ पर आधारित, इनको आप ज़रूर से जो है देख कर जाएं। ये दोस्तों अनुबंधन की क्रिया है कि उसकी उस आवाज़ से क्या हो गई है, अनुबंधन हो गया है, अर्थात वो उस आवाज़ को सुनकर उछलता है। जैसे ही वो आवाज़ होती है, जैसे आवाज़ होती है तो वो उछलने की जो क्रिया है वो यहाँ पर कर रहा है। इसका मतलब है उसकी आवाज़ के साथ में अनुबंधन हो चुका है, तो इसको हम शास्त्रीय अनु अनुबंधन क्या कहेंगे यहाँ पर कहने वाले हैं। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर नौ, सकारात्मक जो दंड है ये किसका उदाहरण है? जो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं इनमें से आपको बताना है कि सकारात्मक दंड क्या होता है। तो ये है, ये ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों के द्वारा उपहास करना, ये सकारात्मक दंड का क्या है, उदाहरण है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, इसमें पूछा गया कि निम्न में से कौन सा कथन अभिप्रेरणा का एक प्रक्रिया के संदर्भ में उपयुक्त नहीं है। यहाँ पर नहीं है पूछा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो क्या दिया गया है यहाँ पर, यहाँ पर पूछा है कि अभिप्रेरणा का एक अभिप्रेरणा एक प्रक्रिया के संदर्भ में उपयुक्त कौन सा नहीं है, तो ये ऑप्शन नंबर डी नहीं है, यह व्यक्ति को अप्रिय स्थिति से दूर रखता है, तो ये यहाँ पर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर देखिए, किसी उद्दीपन के निरंतर दिए जाने वाले व्यवहार में होने वाला अस्थायी जो परिवर्तन है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है ये अभ्यस्तता। क्या कहलाता है वो? अभ्यस्तता कहलाता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर प्रश्न नंबर बारह यहाँ पर पूछा गया है कि विद्यार्थियों की अभिवृत्तियों में परिवर्तन के लिए निम्न में से किस विधि का प्रयोग अध्यापक को नहीं करना चाहिए। तो कौन सी विधि का प्रयोग जो है टीचर को नहीं करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, दबाव से किसी बात या विचार के लिए राजी करना ये उचित नहीं है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए तेरहवें नंबर का प्रश्न है कि उपलब्धि अभिप्रेरक के संदर्भ में जो संबंध है उसमें से कौन सा यहाँ पर सही नहीं है, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है ये राइट आंसर हो जाएगा। तीनों के तीनों यहाँ पर दोस्तों सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर पूछा है कि कौन कौन से कथन जो है यहाँ पर सही है, लेकिन यहाँ पर जो ए बी सी है तीनों के तीनों क्या है, गलत है, इसलिए यहाँ पर चौथा ऑप्शन हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर डी। ये इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर चौदहवें नंबर का, छः से दस वर्ष की अवस्था में बालक रुचि लेना प्रारंभ करते हैं। तो छः से दस साल के जो बच्चे हैं बालक किसमें रुचि लेना प्रारंभ कर देते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों विद्यालय में। विद्यालय में रुचि लेना प्रारंभ कर देते हैं और क्योंकि वो विद्यालय जाने लग जाते हैं इस वजह से। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर प्रश्न नंबर पंद्रह, कौन सा सिद्धांत व्यक्त करता है कि मानव मस्तिष्क का एक बर्फ की बड़ी चट्टान के समान है? जो मानव का मस्तिष्क है वो एक बर्फ की बड़ी चट्टान के समान है जो अधिकांशतः छिपी रहती है एवं उसमें चेतन के तीन स्तर होते हैं। ये कौन सा सिद्धांत व्यक्त करता है? तो ये करता है मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत। क्या करता है? मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत। ये इस सिद्धांत को क्या करता है, व्यक्त करता है। जो उदाहरण यहाँ पर दिया गया है कि मानव का जो मस्तिष्क होता है एक बर्फ की चट्टान के समान है, तो इसका मतलब है ये सिद्धांत मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत को व्यक्त करता है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह है यहाँ पर, कुछ लोगों का कहना है कि जब बालकों को गुस्सा आता है तो वे खेलने के लिए चले जाते हैं जब तक कि पहले से अच्छा महसूस नहीं करते। उनके व्यवहार में निम्न में से कौन प्रतिरक्षा तंत्र को प्रतिलक्षित करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा विस्थापन। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, समायोजन से तात्पर्य स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन करना ताकि संतुष्ट किया जा सके। समायोजन का जो तात्पर्य है वो यहाँ पर बताया गया है, तो संतुष्ट तभी हो सकता है जब उसकी आवश्यकताओं की पूर्ति हो जाएगी। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर देखिए अठारहवें नंबर का, निम्न में से कौन सा व्यवहार जो है भावनात्मक बाधा को प्रदर्शित नहीं करता है? तो कौन सा ऐसा व्यवहार है जो भावनात्मक बाधा को प्रदर्शित नहीं करेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये स्वलीनता। जो बच्चे अपने में ही लीन रहते हैं, खुद के अंदर ही खोए रहते हैं, तो वो उनको भावनात्मक जो बाधा है वो प्रभावित नहीं करती है।
नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर उन्नीसवें नंबर का, निःशक्त बालक, जो निःशक्त बालक होते हैं, डिसेबिलिटी जो बालक होते हैं, उन बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है। क्या प्रावधान किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समावेशित शिक्षा के द्वारा। समावेशित शिक्षा द्वारा ये प्रावधान यहाँ पर किया जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर बीस, ये प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी मानसिक मंदता का विशेषता नहीं है? तो इसमें कौन सी विशेषता नहीं है जो मानसिक मंदता वाली हो? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन नंबर डी, ये मानसिक मंदता से संबंधित नहीं है। अंतर्व्यक्तिक संबंधों का कमजोर होना, ये मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है, जबकि बाकी तीन यहाँ पर जो है मानसिक विशेषता की, मानसिक जो मंदता है उसकी विशेषता है, बाकी ए बी सी, लेकिन डी ऑप्शन जो है राइट आंसर यहाँ पर होने वाला है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, प्रश्न नंबर 21 यहाँ पर दिया गया है, विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए निम्न में से कौन सा तरीका अधिक महत्वपूर्ण है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये, अध्यापक की भूमिका एवं विद्यालयी वातावरण। अध्यापक की भूमिका एवं विद्यालयी वातावरण, ये इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, यहाँ पर पूछा गया है कि कमजोर वर्ग के जो बालक है इससे तात्पर्य क्या है, ये आपको बताना है कि जो कमजोर वर्ग के बालक होते हैं उसका तात्पर्य क्या होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा इसका right answer? Option number D. Option number D है, ऐसे अभिभावकों के बालकों से जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम सीमा की वार्षिक आय की सीमा से नीचे वर्ग में आते हैं तो वो कमज़ोर बालक यहाँ पर होते हैं। प्रश्न नंबर 23 दिया गया है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में निर्दिष्ट किया गया है कि कक्षा 1 से कक्षा 5 तक यदि प्रवेश दिए गए विद्यार्थियों की संख्या 200 से अधिक है तो विद्यार्थी अध्यापक का जो अनुपात है वो क्या होगा। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस प्रश्न को आपको याद करके जरूर जाना है। ये रिपीट हो सकता है कि अनुपात आपको बताना है कितना अनुपात होगा, तो यहाँ पर 40 का अनुपात होगा। विद्यार्थी अध्यापक का जो अनुपात है वो 40 का अनुपात होगा, अर्थात यदि 40 विद्यार्थी कक्षा में हैं तो 40 विद्यार्थी के ऊपर यहाँ पर एक जो अध्यापक है वो रहने वाला है संभालने के लिए विद्यार्थियों को। तो ये इसका क्या होता है, मतलब होता है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 24 दिया गया है कि क्रियात्मक अनुसंधान के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। जो कथन सही नहीं है उसको आपको बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या दिया गया है, व्यापक स्तर पर निर्णय लेने के लिए सूचना संकलन का कार्य इसमें किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से कौन सा कथन शिक्षण के बारे में सही नहीं है। ज़्यादातर सही नहीं है, नहीं है वाले जो प्रश्न है पूछे जाते हैं क्योंकि इसमें बच्चे ज़्यादातर कंफ्यूजिंग होते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शिक्षक अनुवेशन है, ये क्या है? शिक्षण के बारे में सत्य नहीं है, जबकि बाकी तीन राइट है। ये क्या है? गलत है, तो यही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 26 पूछा गया है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में गुणवत्ता आयाम शीर्षक के अंतर्गत अधिक महत्व किसको दिया गया है? तो किसको दिया गया अधिक महत्व? ये दिया गया बालकों के लिए संचरित संरचित अनुभव एवं पाठ्यक्रम सुधार को, ये यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर 27, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में निम्न में से किस परीक्षा संबंधी सुधारों को सुझाया गया है? तो ये आपको यहाँ पर बताना है कि इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर दिया गया है ऑप्शन नंबर ए। क्या दिया गया है यहाँ पर? ऑप्शन नंबर ए। तो इसका राइट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। कक्षा 10 की परीक्षा ऐच्छिक परीक्षा हो तो ये क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर 28 दिया गया है कि दबाव को कम करने एवं परीक्षाओं में सफलता के लिए आवश्यक क्या है, ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये, दबाव को कम करने एवं परीक्षाओं में सफलता के लिए क्या आवश्यक है? कम अवधि की परीक्षा में अंतरण करना, ये हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है 29वें नंबर का प्रश्न है कि मूल्यांकन का उद्देश्य जो है वो क्या होता है? तो मूल्यांकन का उद्देश्य होता है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, उत्पादक जीवन जीने के लिए शिक्षा की किस सीमा तक तैयार कर पाई है, इसकी प्रति जो पुष्टि होती है, पुष्ट पोषण, ये आपको प्रदान करना, ये क्या होता है? मूल्यांकन का उद्देश्य होता है। लास्ट प्रश्न है दोस्तों साइकोलॉजी का, प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? तो हम बेहतर मानते हैं ऑप्शन नंबर सी को। स्वयं के द्वारा किया गया जो अनुभव होता है ये क्या होता है? बेहतर होता है, क्योंकि प्रैक्टिकल नॉलेज उनको मिल जाती है। तो दोस्तों साइकोलॉजी के क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। वीडियो कैसी लगी? वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल से जुड़ने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।